अरे नहीं यार, जरा इसको भी देखने दो, ठीक है? तुम चुप रहो, तुम चुपचाप साइड में बैठो। भाई साहब इधर देखो, यहाँ पे आंख फाड़ के देख लो, एक साथ तीन तीन सिल्वर प्ले बटन, दो सिल्वर प्ले बटन मेरे हाथ में है और एक पीछे जो कि यहाँ पे लटका हुआ है दीवार पे, ध्यान से देखो, ठीक है? मेरे पास तीन तीन सिल्वर प्ले बटन है और आप चाहोगे इसको लेना ना तो आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा, आपको घंटा भी देखने को नहीं मिलेगा, इसको ना छूने को भी नहीं मिलेगा, क्योंकि आपके चैनल पर एक लाख सब्सक्राइबर्स नहीं है। सब्सक्राइबर्स तो छोड़ो, आपके वीडियो पर व्यूज ही नहीं आता है तो सिल्वर प्ले बटन कहां से मिलेगा, अवार्ड कहां से मिलेगा? मेरे वीडियो पर व्यूज आता है, मेरा सब्सक्राइबर्स बढ़ता है, तो यहां पे देखो दो इधर है हाथ में और एक पीछे, टोटल तीन सिल्वर प्ले बटन है। तो भाई साहब देखो आपकी प्रॉब्लम क्या है, आप वीडियो तो अच्छा बना लेते हो, सही से थंबनेल भी बना लेते हो, अच्छे से एडिट भी कर लेते हो, लेकिन अपलोड करते टाइम आप दो गलती करते हो और दो ट्रिक को नहीं लगाते हो, इसीलिए आपके वीडियो पर ना ही व्यूज आता है ना ही सब्सक्राइबर्स बढ़ता है, और व्यूज सब्सक्राइबर्स नहीं आएगा तो फिर ऐसा अवार्ड कैसे मिलेगा, ठीक है? तो देखो अगर आपको भी YouTube पर ग्रो करना है, चैनल पर अच्छा खासा सब्सक्राइबर्स गेन करना है, वीडियो पर हजारों लाखों में व्यूज लाना है मेरे तरह, तो आपको वीडियो अपलोड करते टाइम दो तरीका लगाना है, दो काम करना है। पहला अपलोड करते के टाइम और दूसरा अपलोड हो जाने के बाद, दो काम करके छोड़ दो, ऑटोमेटिक आपको वीडियो पर अभी से ना कई गुना अच्छा ही व्यूज आएगा, आप ट्राई करके देखना। और इस प्रकार से अवार्ड आपको तभी जाके मिलेगा, व्यूज और सब्सक्राइबर्स आएगा तब इसको देखने को मिलेगा, छूने को मिलेगा और ऐसे अवार्ड से आपको सम्मानित किया जाएगा, ठीक है? तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए आपको सब कुछ बताता हूं, बस वीडियो से एंड तक बने रहना और सारा प्रोसेस को देख लेना, आपको बहुत अच्छा खासा रिजल्ट मिलने वाला है आपके चैनल पर। तो भाई लोग साइड में मेरा मोबाइल का स्क्रीन आपको दिख रहा होगा, जरा ध्यान से मेरी बात को पहले समझना, ठीक है? उसके बाद मैं आपको दोनों तरीका बताऊंगा, जो कि मैं अपने सारे वीडियो में दोनों तरीका को लगाता हूं। अब यहां पे देखो मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूं, मैं आपको कुछ वीडियो दिखाता हूं। जैसे कि देखो ये मेरे चैनल की जो वीडियो है, ठीक है, इस वीडियो को मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं। अब यहां पे आप लोग एक चीज नोटिस करना कि ये वीडियो अपलोड किए हुए कितना टाइम हुआ है, सिर्फ और सिर्फ 20 दिन। यहां पे देखो 20 दिन 18 घंटे हुए हैं, लेकिन ये वीडियो पर व्यूज कितना है, यहां पे देखो तीन लाख बिरानवे हजार, मतलब आज शाम तक ना इस पर 4 लाख व्यूज क्रॉस हो जाएगा, इतना तेजी से व्यूज आ रहा है। और मैं सिर्फ एक वीडियो का बात नहीं कर रहा हूं, मेरे सारे वीडियो पर अच्छा खासा व्यूज आता है। यहाँ पे देखो पंद्रह हजार, आठ हजार, चौदह हजार, एक लाख बयालीस हजार, और भी देखो यहाँ पे चार लाख के लगभग है, इस पर सत्रह हजार, तेरह हजार, चौबीस हजार, मतलब मेरे सारे के सारे वीडियो पर अच्छा खासा व्यूज आता है। क्यों आता है? क्योंकि मैं दो स्ट्रेटेजी को लगाता हूं। पहला तो वीडियो अपलोड करते टाइम ट्रिक लगाता हूं और दूसरा वीडियो अपलोड हो जाने के बाद। अब देखो जो हम ट्रिक लगाते हैं वीडियो अपलोड करते टाइम ना, अगर वो ट्रिक काम ना करे, उससे हमारा वीडियो वायरल ना हुए ना, तो जो दूसरा ट्रिक लगाते हैं बाद में, उससे हमारा वीडियो वायरल हो जाता है। मतलब दोनों में से कोई ना कोई ट्रिक हमारे वीडियो पर मैच हो जाता है और कोई एक ट्रिक हमारे वीडियो को वायरल कर देता है। और जो वीडियो में दोनों ट्रिक लग जाता है ना, उस वीडियो पर तीन चार लाख व्यूज आता है। जैसे कि जो मैंने आपको ये वीडियो दिखाया हो ना, ये वीडियो में दोनों ट्रिक वर्क किया और दोनों ट्रिक से व्यूज आया, इसीलिए इस पर अच्छा खासा व्यूज आ गया। और यहाँ पे देखो मैं इसके एनालिटिक्स पे दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो रियल टाइम व्यूज आ रहा लगभग बाईस हजार, इक्कीस हजार नौ सौ छियासी, यानी कि लगभग बाईस हजार रियल टाइम व्यूज आ रहा है। तो समझ सकते हो कि कितना ज्यादा व्यूज दे रहा है एक एक वीडियो, ठीक है ना। बहुत सारे लोगों के चैनल का रियल टाइम व्यूज इतना नहीं होगा, बट मेरे एक एक वीडियो का इतना रियल टाइम व्यूज आता है।
और अभी के टाइम पर मेरे पूरे चैनल की रियल टाइम व्यूज ना दो लाख से भी ज्यादा आता है, सिर्फ अड़तालीस घंटे में ऑटोमेटिक। ये सब कैसे हो पाता है? क्योंकि मैं सही तरीके से ट्रिक लगाता हूं वीडियो अपलोड करते टाइम और अपलोड करने के बाद। तो चलो मैं आपको वो भी बताता हूं कि कैसे मैं क्या करता हूं। तो देखो सबसे पहले आपको क्या करना है पता है, यहाँ पे प्लस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। मैं आपको वीडियो अपलोड करना नहीं सिखा रहा हूं, ठीक है। वीडियो आप जैसे अपलोड करते हो करो, बट आपको क्या करना है, बस अपलोड करते टाइम दो काम को करना है जो कि मैं अभी आपको बता रहा हूं, ठीक है। पहला देखो क्या करना है, वीडियो वाले ऑप्शन के ऊपर आना है। यहां तो आप सभी को पता होगा इस तरीके से क्या क्या ट्रिक लगाया जाता है। अब मैं आपको दिखाता हूं, जैसे कि सपोज मान के चलो मैं कोई वीडियो को अपलोड करने वाला हूं, एग्जांपल के लिए मान लो मैं ये वीडियो को अपलोड करने वाला हूं, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो ये वीडियो को मैं अपलोड कर रहा हूं, तो यहाँ से मैं करता हूं नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद आप जो भी टाइटल डालते हो अपने वीडियो का, ठीक है, जो भी टाइटल होता है वो आप डाल देते हो। उसके बाद यहाँ पर डिस्क्रिप्शन जो भी होता है वो डाल देते हो। अब सपोज मान के चलो मेरे वीडियो का टॉपिक है सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाएं, एग्जाम्पल के लिए कुछ भी आपका हो सकता है, या तो मान लो कि रोटी कैसे बनाए यही है, ठीक है। जैसे कि मैं वीडियो बनाया हूँ रोटी कैसे बनाए, ठीक है, इस प्रकार से आपका कुछ भी टॉपिक हो सकता है, आप अपने हिसाब से डालो। बस मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि मैं बता देता हूं रोटी कैसे बनाएं इस प्रकार से, ठीक है। अब मेरा वीडियो क्या है ये मत देखो, समझ लो मान लो कि मेरा वीडियो है रोटी कैसे बनाएं एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। तो आपको टाइटल डाल देना है। डालने के बाद क्या करना है, आपको ये वाले टाइटल को कॉपी करना है पूरी तरीके से। और मैं आपको हमेशा से बताता हूं कि एक वेबसाइट का इस्तेमाल करना जो कि बहुत पावरफुल है, वहां से सबको रैंकिंग टाइटल कीवर्ड वगैरह मिलता है। वेबसाइट का नाम क्या है, रेपीटेक्स, ठीक है। वेबसाइट पर आना है, यहाँ पे विजिट करना है। विजिट करने के बाद दोस्तों क्या करना है, आपको यहाँ पे यूज टेक्स्ट जनरेटर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या करना है, आपको टाइटल को कर देना है पेस्ट। पेस्ट करने के बाद यहाँ से कर देना है सर्च। मैं अपने सारे वीडियो में इसी तरीके से वीडियो को अपलोड करता हूं। उसके बाद ट्रिक क्या लगाता हूं ना, ये भी आपको आगे पता चलेगा। यहां आना है और यहाँ पे नीचे करना है कॉपी टेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक, फिर आपका सारा टैग हो जाएगा कॉपी। अब कॉपी होने के बाद क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में आना और यहाँ पे पेस्ट कर देना इस प्रकार से, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो कोमा कोमा दिया गया है ना हर जगह, इस कोमा कोमा को सबसे पहले आपको कट कर लेना है। तो चलो मैं पहले कोमा को यहाँ से कट करता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे देखो मेरा लगभग सारा यहाँ पे कोमा मैंने कट कर दिया हूँ। अब आप लोग यहाँ पे देखना क्या पता है, देखो शुरुआत से कौन कौन सा टाइटल आ रहा है। जैसे कि पहला नंबर पे ये आ रहा है, सेकंड में ए आ रहा है, थर्ड में ए आ रहा है, ठीक है, और चौथा ए आ रहा है। तो आप क्या करो, यहाँ से तीन चार टाइटल को यहाँ से कर लो कॉपी, ठीक है। ये कॉपी कर लिया हूं चार मैंने। अब यहाँ से कॉपी करने के बाद आप जो टाइटल रखे थे अब इसको हटा दो, अपने मन से जो रखे थे ना इसको हटा दो। अब उन चारों को या तो तीन को या तो दो को, जितना आपका यहाँ पे लेगा ना टाइटल में, जितना यहाँ पे वर्ड लेगा उतना यहाँ पे कर दो पेस्ट। जैसे कि मैं सबको पेस्ट कर दिया हूँ। अब क्या करते हैं, सबसे पहले रोटी कैसे बनाएं, यहाँ पे था तो मैं यहाँ पे इसको स्पेस देता हूँ, इस प्रकार से देता हूँ एरो। फिर यहाँ पे है गोल रोटी कैसे बनाएं, फिर यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इस प्रकार से स्पेस देता हूँ। अब तंदूरी रोटी कैसे बनाएं ये भी है, तो इसको यहाँ से मैं क्या करता हूँ, इस प्रकार से स्पेस देता हूँ। अब आपके डिस्क्रिप्शन में जितना भी टाइटल लेगा, जैसे कि पहला, दूसरा, अब ये तीसरा यहाँ से यहाँ तक है, अब ये चौथा है, तो चार टाइटल को मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया हूँ, चार कीवर्ड को ऐड कर दिया हूँ। अगर आपके वीडियो में और भी कीवर्ड लेता है तो और भी कीवर्ड इस प्रकार से ऐड कर देना, लेकिन ऐड सा कौन सा करोगे, यहाँ पे आपको आना है जो आपने रेपीटेक्स लिया था और जिस प्रकार से सीरियल नंबर आया है ना उसी प्रकार से। नीचे से कोई टाइटल को मत लेना, ऊपर से ही लेना। पहले ये वाला डालो, उसके बाद अगर जगह बचे तो ये लेना, और जगह बचे तो ये वाला टाइटल डालो, और जगह बचे तो ये वाला डालो, इसी तरह से आपको टाइटल डाल देना। टाइटल मैंने डाल दिया हूं। डालने के बाद अब क्या करूंगा, इसको पूरी तरीके से यहाँ से कॉपी करूंगा। कॉपी करने के बाद डिस्क्रिप्शन में आना है और यहाँ पे सबसे टॉप में आना है और यहाँ पे आपको लिख देना है टाइटल, ठीक है। यहाँ पे इस प्रकार से टाइटल लिखना है और यहाँ पे क्या करना है, कर देना पेस्ट इस प्रकार से, ठीक है। तो देखो जो आपका टाइटल रहेगा वीडियो का, डिस्क्रिप्शन के सबसे टॉप में डाल देना। अब देखो आपको क्या लिखना है, अबाउट लिखना है वीडियो के बारे में, डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो अबाउट इस प्रकार से, या तो कुछ भी अबाउट लिखो या ना लिखो, जैसे कि मैं लिख देता हूं अबाउट इस प्रकार से। अब लिखने के बाद क्या करेंगे, आपको यहाँ पे अपने वीडियो से रिलेटेड कुछ वर्ड लिखना है और ऐसा वर्ड लिखना है जिसमें आपका टाइटल बार बार आए। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूं इस प्रकार से, देखो यहाँ पे ध्यान से, पहले मैंने क्या लिखा हूं, हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे वीडियो में, और आज की वीडियो में बताया हूं कि रोटी कैसे बनाएं, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं क्या किया हूं, अपना टाइटल को ऐड किया हूं, मतलब अबाउट में जो लिखोगे लिखो जैसे लिखना है, लेकिन अबाउट में आपके वीडियो का टाइटल ऐड होना चाहिए प्रॉपर तरीके से। जैसे कि देखो मैंने क्या किया हूं, यहां से लेकर यहां तक, ठीक है, यहां से लेकर यहां तक रोटी कैसे बनाए ये वाला टाइटल को मैंने प्रॉपर तरीके से ऐड कर दिया हूं। ये एसईओ में ना काफी अच्छा खासा रैंक करता है, ठीक है। तो इस प्रकार से जरूर लिख लेना। लिखने के बाद क्या करना है, यहाँ पे जो आपने कीवर्ड डाला था यहाँ पे कर देना रिलेटेड टाइटल, या तो योर क्वेरीज कुछ भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे मैं रिलेटेड टाइटल कर देता हूँ, ठीक है। चलो यहाँ पे रिलेटेड टाइटल इस प्रकार से मैं क्या करता हूं, यहाँ पे लिख देता हूं, ठीक है। अब दोस्तों उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे तो हमारा ये हो चुका है, देखो यहाँ पे रोटी कैसे बनाए, गोल रोटी कैसे बनाए, तंदूरी रोटी कैसे बनाए, सारा का सारा आ चुका है, ठीक है। अब उसके बाद देखो आपको क्या करना है, ये तो हो गया हिंदी वाला कीवर्ड, लेकिन अब आपको यहाँ पे इंग्लिश वाला कीवर्ड लेना है, ताकि अगर मान लो कोई इंग्लिश सर्च करे, इंग्लिश देखे, तो उनके सामने भी तो हमारा वीडियो जाएगा ना। तो उसके लिए क्या करना है, आपको फिर से आना है रैपिड टेक्स्ट में, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पे आपको इसको कट करना है। अब यहाँ पे आपको लिख देना है हाउ टू मेक रोटी, ठीक है। अब मैं इंग्लिश से लिख दिया हूं, अब मैं इसको करता हूं सर्च। अब देखो मुझे यहाँ पे सारा का सारा इंग्लिश वाला कीवर्ड दे देगा, कई ज्यादा, मतलब जो रैंक कर रहा है वो वाला दे देगा, ठीक है। जैसे कि देखो यहाँ पे सर्च ले रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो भी आए ना, क्या करना, सिंपल तरीके से उसको भी कॉपी करना, और कॉपी करने के बाद यहाँ पे क्या करना, आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे नीचे जैसे ये लगाए हो ना, इसी प्रकार से यहाँ पे लगा के बस सेव कर देना। अब ये हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे अब आपको हैशटैग लगाना है, ठीक है। तो हैशटैग क्या लगाना है, आपका वीडियो जो होगा उसी से मिलता जुलता है। जैसे कि यहाँ पे देखो हैशटैग, सबसे पहले अपने चैनल का नाम लगाएंगे यहाँ पे, जैसे कि मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे लगा दिया हूँ। अब उसके बाद आपको क्या करना है, Arvind zone पहले मैंने लगा दिया हूँ चैनल का नाम, हैशटैग। उसके बाद लगा दूंगा यहाँ पे जो मेरा टॉपिक है, जैसे कि यहाँ पे रोटी, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ रोटी कैसे बनाएं, बनाएं, ठीक है, इस प्रकार से डाल दिया हूँ हैशटैग। अब क्या करता हूँ, फिर से रोटी इस प्रकार से हैशटैग लगा दिया हूँ। अब फिर से हैशटैग देता हूँ रोटी बनाने का तरीका, इस प्रकार से, ठीक है। मतलब क्या करना है, आपका जो भी टॉपिक रहेगा टॉपिक से मिलता जुलता कुछ हैशटैग को लगा देना है, पांच दस हैशटैग लगा सकते हो, ठीक है। लगाने के बाद क्या करना भाई साहब, देखो यहाँ पे सिंपल तरीके से जो विजिबिलिटी दिख रहा है इसको हमेशा अनलिस्टेड पे ही अपलोड करना है, ठीक है। अनलिस्टेड रहेगा, इसको रखना no it's not made for kid, क्योंकि ये हमारे वीडियो बच्चों के लिए नहीं है। उसके बाद प्लेलिस्ट डालो या ना डालो वो आपकी मर्जी है। फिर क्या करो, कमेंट वगैरह ऑन रखो और यहाँ से मारो वीडियो को सिंपल तरीके से अपलोड। अब देखो यहाँ पे हमारा वीडियो अपलोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है।
तो वीडियो अपलोड हो जाएगा कंप्लीट। उसके बाद क्या करना, आपको जाना है वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन में और वहां पे आपको पहला काम करना है, पहला ट्रिक लगाना है एंड दूसरा ट्रिक कहां लगाना है वो भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो जैसे कि सपोज दैट मान के चलो मैं यहाँ पे आ चुका हूँ वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन में। अब देखो ये वीडियो मेरा अपलोड हो रहा है, चेकिंग स्टार्टिंग सुन लिखा हुआ रहा है, बट आपको ये काम कब करना है, जब आपका अपलोडिंग कंप्लीट हो जाए। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि वीडियो में ज्यादा लंबा नहीं करूंगा, ठीक है। तो जब अपलोड हो जाए तो आपको यहाँ पे एडिट वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद क्या करना है, सबसे पहला काम आपको यहाँ पे जो होगा, यहाँ पे एडिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके थंबनेल ले लेना है अपने गैलरी से, ठीक है। तो अब मैं थंबनेल को भी नहीं सिलेक्ट कर रहा हूं क्योंकि मैं वीडियो को पब्लिश करूंगा ही नहीं, बस मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो थंबनेल को यहाँ से इसके ऊपर क्लिक करके ले लेना जो भी हो। उसके बाद क्या करना, आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है इसके ऊपर, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो दिख रहा है रिलेटेड टाइटल, आप जो जो डाले हो ना, क्या करना, सबसे पहला वाला इस प्रकार से कर लेना कॉपी, ठीक है। ये देखो कॉपी कर लिया हूं। कॉपी करने के बाद आपको आना है यहाँ पे मोर ऑप्शन पे और यहाँ पे करना है टैग वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक और इसको कर देना पेस्ट और कर देना इंटर। देखो ये हमारा पहला टैग ऐड हो चुका है। फिर से बैक आना है और डिस्क्रिप्शन में आना है। डिस्क्रिप्शन में आने के बाद यहाँ पे गोल रोटी कैसे बनाए इसके ऊपर क्लिक करते हैं, कॉपी करते हैं। अब इसको भी क्या करते हैं, यहाँ पे टैग में पेस्ट कर देते हैं। चलो इसको भी एंटर करके सेव कर दिया हूँ। फिर से आता हूँ, अब ले लेता हूँ ये वाला तंदूरी रोटी कैसे बनाए और इसको भी करता हूँ कॉपी। मतलब इसी प्रकार से पहला दूसरा तीसरा हमने ले लिया। अब एक एक करके आपको सारा का सारा जितना भी आपका टैग में लेना सीरियल बाय सीरियल सबको आपको ऐड कर देना है। जैसे कि मैं क्या करता हूँ, ऐड कर देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे सारा का सारा टैग में डाल देना है। डालने के बाद क्या करना, अब देखो मोस्टली लोग आपका वीडियो का रीच क्यों नहीं मिलता है, देखो पहला गलती लोग क्या करते हैं। अब देखो बहुत सारे लोग के अलग अलग कैटेगरी का चैनल होता है। जैसे कि मैं ये जो चैनल पर वीडियो अपलोड कर रहा हूं, ये चैनल का कैटेगरी क्या है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी। ध्यान से बात को सुनना, यही मैं आपको पहला ट्रिक बता रहा हूं। ये चैनल की, जो चैनल पर मैं ये वीडियो को अपलोड कर रहा हूं, ये चैनल का कैटेगरी क्या है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी। बट यहां पे मैं वीडियो क्या डाल रहा हूं, ये डाल रहा हूं मैं रेसिपी का, हाउ टू वाला, how to make रोटी वगैरह, हाउ टू वाला वीडियो डाल रहा हूं, ठीक है। अब यहां पे समझो, मैं सोचूंगा क्या पता है, मैं सोचूंगा कि यार मेरा तो चैनल का कैटेगरी है साइंस एंड टेक्नोलॉजी और वीडियो में डाल रहा हूं यहाँ पे रेसिपी वाला, तो मैं कैटेगरी क्यों चेंज करूं। बट ऐसा नहीं है भाई साहब। देखो आपके चैनल की कैटेगरी जो भी है वो फर्क नहीं पड़ता है, बट आपको वीडियो की कैटेगरी हर एक वीडियो में सेलेक्ट करना है। चैनल का कैटेगरी अलग होता है, जो कि आप चैनल की सेटिंग में जाने के बाद वहां से चेंज करते हैं, वो होता है चैनल की कैटेगरी। लेकिन सारे के सारे वीडियो की कैटेगरी अलग अलग होती है। तो आप सारे वीडियो में क्या करो, कैटेगरी को जरूर से सिलेक्ट करो, जरूर से चेंज करो। जैसे कि देखो अब मैं क्या करूंगा पता है, इसके ऊपर क्लिक करूंगा, यहाँ पे देखो मोर ऑप्शन के ऊपर, ठीक है। अब मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं। अब यहाँ पे देखो ये मेरे जो वीडियो की कैटेगरी क्या आ चुका है ऑटोमेटिक। ये जो चैनल है, चैनल का कैटेगरी जैसे कि मैं पहले सेलेक्ट कर रखा हूं पीपल एंड ब्लॉग, बट ये मेरा वीडियो तो पीपल एंड ब्लॉग नहीं है, तो मैं क्या करूंगा इसके ऊपर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद यहां से मुझे क्या लेना है, जैसे कि मैं ले लेता हूं हाउ टू स्टाइल वाला, ठीक है, क्योंकि ये आता है एक रेसिपी में, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं यहां से। अब मैं इसको करूंगा यहां से सेव। देखो यहां पे मैंने क्या किया हूं, कैटेगरी को चेंज कर दिया हूं। अब मेरे चैनल की कैटेगरी अलग है, लेकिन मैंने ये वीडियो की कैटेगरी अलग रखा हूं, और ये आपको सारे के सारे वीडियो में करना है।
चैनल का कैटेगरी से कोई मतलब ही मत रखो, वीडियो की कैटेगरी से मतलब रखो। वीडियो जिस तरह का रहेगा उसी तरह की आप कैटेगरी सेलेक्ट करो। चैनल का कैटेगरी जो रखे हो रखो, लेकिन हर एक वीडियो का भी कैटेगरी अलग अलग होना चाहिए, ठीक है। अलग अलग होना जरूरी नहीं है, जिस तरह की वीडियो बना रहे हो उसी तरह का कैटेगरी रखो। अगर वीडियो चेंज कर रहे हो तो कैटेगरी भी वीडियो का चेंज कर दो, चैनल का कैटेगरी चेंज नहीं करना है, बस वीडियो की कैटेगरी चेंज करना है। अब इतना करने के बाद यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद क्या करना है, विजिबिलिटी जो दिख रहा है इसको यहाँ से कर देना पब्लिश, ठीक है। इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करके पब्लिश कर लेना। पब्लिश करने के बाद यहाँ से कर देना सेव। बस इस प्रकार से आप सेव करो। ऐसे में पहला क्या होगा कि आपकी वीडियो का रीच काफी अच्छा खासा जाएगा, काफी लोगों के पास आपका वीडियो पहुंचेगा। तो ये आपको पहला काम जरूर करना है। हर एक वीडियो का कैटेगरी आपको चेक कर लेना है। अगर वीडियो कोई अलग टॉपिक के ऊपर हो तो उसमें कैटेगरी बदल दो, चैनल का कैटेगरी कुछ भी हो ये मैटर नहीं करता है। मैं आपको बार बार बता के समझा रहा हूँ। पहला काम आपको ये करना है। अब दोस्तों मान लो मैंने जो प्रोसेस बताया इस प्रोसेस से भी आपके वीडियो पर व्यूज नहीं आया, ये भी ट्रिक काम नहीं किया, तब आपको क्या करना है वो देखो। दोनों तरीका लगाना, दोनों में से एक ना एक जरूर रैंक करेगा, एक ना एक तरीका जरूर परफॉर्म करेगा। जैसे कि सपोज मान के चलो ये वीडियो को अपलोड किए मेरा 16 घंटा हो चुका है, बट व्यू सिर्फ 10 ही आया है। तब क्या करना है वो देखो, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपल तरीके से यहाँ पे एडिट वाले सेक्शन पे जाना है, इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो क्या करना है, आपको इसके टाइटल को पूरी कर लेना है कॉपी, ठीक है, वीडियो का टाइटल। जैसे कि ये वीडियो को अपलोड किया मेरा 16 घंटा हो चुका है बट व्यूज नहीं आया, पहला तरीका काम नहीं किया, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे इसके टाइटल को कॉपी करूंगा। कॉपी करने के बाद यहाँ से मैं क्या करूंगा, सिंपल तरीके से बैक आऊंगा, ठीक है, छेड़खानी मत करना है, बस कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको चले जाना है यूट्यूब में। यूट्यूब में जाने के बाद दोस्तों क्या करना है, आपको सिंपल तरीके से चले जाना है यहाँ पे सर्च वाले सेक्शन पे, ठीक है। अब सर्च में जाने के बाद वही टाइटल, प्रॉपर टाइटल आपको यहाँ पे कर देना है कुछ इस तरीके से पेस्ट। पेस्ट करने के बाद क्या करना है, यहाँ पे सर्च करना है, फिर यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, कहीं ना कहीं आपकी वीडियो आएगी, ठीक है। कुछ मत करना, बस आपको स्क्रॉल करते जाना, चाहे जितना भी नीचे आपकी वीडियो आए, ठीक है। और ये काम करना है किसी दूसरे मोबाइल से, सेम मोबाइल से नहीं करना है, जिस मोबाइल पे आपका चैनल है वो मोबाइल से आपको ये काम नहीं करना है। जैसे कि मैं सर्च कर दिया हूं तो यहाँ पे मैं आप देखता हूं कि मेरा वीडियो कितना नीचे आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मेरा ये वीडियो आ चुका है, ठीक है, सोलह घंटे हो चुके हैं, ये वीडियो मेरा ही है। तो अब क्या करना है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, क्लिक करके वीडियो को फुल वॉच करना है। और ये दूसरे मोबाइल से करना है, जो मोबाइल पे आपके ये चैनल लॉगिन रहेगा ना उस मोबाइल से नहीं करना है। फुल वॉच करना है, कंप्लीट देख लेना है। देखने के बाद क्या करना, लाइक कर देना, कमेंट करना और इसको कट कर देना। कट करने के बाद क्या करना, फिर से आप क्या करो, यहां से अकाउंट अकाउंट को स्विच करो और किसी दूसरे ईमेल आईडी पे लॉगिन हो जाओ, ठीक है। मतलब आठ दस ईमेल आईडी बना लेना। बनाने के बाद क्या करना, फिर से आपको यहाँ पे सर्च वाले सेक्शन पे आना है और फिर से टाइटल को यहाँ पे पेस्ट करना है जो आपने एक बार कॉपी किया था। अब फिर से स्क्रॉल करना है और देखना है कि वो कहाँ आ रहा है, ठीक है। स्क्रॉल करते जाना है जहां पे भी आए, चाहे जितना नीचे आए, 100 नंबर नीचे आए, 200 नंबर नीचे आए, या तो 10 नंबर ऊपर में आए, जहां पे भी आए, ठीक है। तो इस प्रकार से स्क्रॉल करते जाना है, ठीक है। तो जितना नीचे आए ना, बस क्या करना है, उसके ऊपर क्लिक करना है। अब एग्जाम्पल के लिए देख लो, मान लो यहाँ पे आपको इतना नीचे आए, यहाँ पे जैसे कि मान लो यही मेरा वीडियो है, तो क्या करूंगा, इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद जो एड आएगा, एड को स्किप कर देना है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से देखना है, एड को स्किप करना है, फुल देखना है, फुल देखने के बाद वीडियो को लाइक करना है और कट कर देना है। कंप्लीट देखने के बाद स्किप मत करना। और फिर से क्या करना है, फिर से अकाउंट को स्विच करना और फिर से देखना। मतलब इस तरीके से आपका जो टाइटल हो, टाइटल को सर्च करके आठ दस ईमेल आईडी से देख के छोड़ दोगे ना, तो वो वीडियो क्या होगा, दोबारा काफी तेजी से बूस्ट हो जाएगा। और वैसे में वो वीडियो अब सर्च में चला जाएगा, सर्च में रैंक कर लेगा, ठीक है। सर्च में अच्छा खासा व्यूज देगा, अच्छा खासा परफॉर्म देगा, ठीक है।
तो ये भी तरीका बहुत अच्छा है, बहुत पावरफुल तरीका है, इसको भी जरूर से अपनाना, इससे भी आपको काफी अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिल जाएगा। या तो दोस्तों इसके अलावा एक और तरीका है जो कि वीडियो को बाद में भी आप बूस्ट कर सकते हो, तो उसके लिए आप ये वीडियो के ऊपर क्लिक करके इसको भी देख सकते हो। इसमें मैंने प्रॉपर तरीके से बताया हूं कि रुके हुए वीडियो को कैसे बूस्ट करना है। बाकी आज की वीडियो में ही था, कमेंट करके बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे कोई और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।